जय हिंद साथियों। साथियों, आप जो यह वीडियो देख रहे हैं, यह वीडियो शहीद जवान शुभम कुमार की अंतिम यात्रा का वीडियो है। इनका पार्थिव शरीर आज सेना के विशेष वाहन से बारसोई लाया गया। साथियों, हम आपको बता दें कि भूस्खलन हादसे में चौदह जवान शहीद हुए थे, उसमें से एक जवान शुभम कुमार भी थे, जिनका पार्थिव शरीर आज सेना के विशेष वाहन से सड़क मार्ग होते हुए उनके गांव बारसोई लाया गया है। वहीं सेना के विशेष वाहन को फूलों की माला से सजाकर शहीद जवान का पार्थिव शरीर उसमें रखकर उनके पैतृक निवास स्थान बारसोई लाया गया, जहां लोगों का जनसैलाब उमड़ पड़ा। देखिए इस वीडियो में किस तरह से शहीद जवान की अंतिम यात्रा में लोगों का जनसैलाब उमड़ पड़ा। लोग बाइक और हाथों में तिरंगा लेकर शहीद जवान की अंतिम यात्रा के साथ साथ चल रहे हैं। देशभक्ति गीतों और भारत माता के जयकारों के साथ इलाका गूंज उठा। जब तक सूरज चांद रहेगा, शुभम कुमार तेरा नाम रहेगा के नारों के साथ आसमान गुंजामन हो गया। साथियों, शहीद जवान शुभम कुमार के पार्थिव शरीर आने से पहले ही गांव और गांव के आसपास के लोग भारी संख्या में पहुंच गए थे। लोग मकानों की छतों पर बैठकर शहीद जवान के पार्थिव शरीर का आने का कर रहे थे इंतजार। जैसे ही शहीद जवान शुभम कुमार का पार्थिव शरीर सेना के विशेष वाहन से उनके गांव पहुंचा तो गांव में लोग जगह-जगह खड़े होकर शहीद जवान को पुष्प वर्षा कर श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे थे। वहीं सैकड़ों की तादाद में उपस्थित लोगों ने आंखें भी नम की। सेना के जवानों ने दिया गार्ड ऑफ ऑनर। गृह गांव में अंतिम यात्रा निकाली गई। शहीद जवान शुभम कुमार की अंतिम यात्रा में हजारों लोगों की भीड़ अंतिम यात्रा के साथ चल रही थी। वहीं सेना के बटालियन के अफसर भी साथ में चल रहे थे। लोगों ने हाथों में तिरंगा लेकर साथ चल रहे थे। भारत माता के जयकारों के साथ जब तक सूरज चांद रहेगा, शुभम कुमार तेरा नाम रहेगा के नारे भी लगा रहे थे। नारों से इलाका गूंज उठा। रास्ते में कहीं जगह पर फूलों की बारिश कर शहीद जवान को अंतिम विदाई दी जा रही थी। वहीं स्थानीय शासन प्रशासन के लोगों ने शहीद जवान शुभम कुमार को श्रद्धांजलि अर्पित की। वहीं उनके इस अदम्य साहस को भी नमन किया है। शहीद जवान शुभम कुमार का पार्थिव शरीर तिरंगे में लिपटा हुआ उनके घर पहुंचा तो गांव में मातमी सन्नाटा परस गया। वहीं परिजनों का रो रो कर बुरा हाल। वहीं अंतिम संस्कार के दौरान मिट्टी बैंड की ओर से शोक संगीत बजाया जाता है और उसके बाद बंदूकों की सलामी दी जाती है। बंदूकों की सलामी का भी एक खास तरीका होता है और जिसमें बंदूकों को खास तरीके से बंदूक झुकाई और उठाई जाती है। शहीद जवान शुभम कुमार का अंतिम संस्कार पूरे राष्ट्रीय सम्मान के साथ उनके गांव बारसोई में किया गया, जहां साथ में सेना की टुकड़ी भी साथ मौजूद रही और शहीद जवान को सेना सम्मान दिया। भारत माता के वीर सपूत शहीद जवान शुभम कुमार को मेरा सत सत नमन। भगवान मां भारती के वीर सपूत शहीद जवान शुभम कुमार की आत्मा को शांति प्रदान करे। वहीं इस दुख की घड़ी में उनके परिवार को यह दुख सहन करने की शक्ति प्रदान करे।